हुब दीयर फ्रैंड्स वेलकम टू मैं यूटीप चैनल बियर फ्रैंड्स यूवी वीजिबल स्प्रेक्टोस्कोपी हम नेिसका बेसिक प्रिंसिपर डिसकस किया था फिर इसमें देखा था कि ये लेक्ट्रॉनिक स्पेक्ट्रोस्कोपी है जिसमें डिफरेंट टाइपस होती हैं जैसा कि सिग्मा टू सिग्मा स्टार है पाई टू पाई स्टार है एंड टू सिग्मा स्टार और एंड टू पाई स्टार आज हमने देखना है कि यूवी विजिबल स्पेक्ट्रोस्कोपी में जो हमारे पास स्पेक्ट्रम आता है उसमें किस तरह के बैंड्स कितनी ताइप के बैंड आ सकते हैं, जैसे ये एक बैंड है, तो हमने देखना है टाइपस ओफ एब्सॉप्शन बैंड और फिर देखना है कि उसके पीछे वज़ा क्या है डिफरेंड बैंड बैंड बनने की, ये लेक्चर बहुत जरूरी है, नेक्स लेक्चर जो हम स्टार्ट करन जा रहे हैं, एरोमैटिक सिस्टम के लिए, जो एब्सॉप्शन बैंड हमने डिसकस करने हैं, उनको समझने के लिए ये लेक्चर अंडरस्टार्ट करना जरूरी है, तो सबसे पहला जो बैंड है, दैट इस के बैंड, के जर्मन वर्ड कांजूजिरेट से हैं, इसका मतलब है, ये कोंजूगेटर पैंड सिस्टम में होगा, और कांजूगेशन हम पढ़ चुके हैं, ये पार्टिकुलरली जो कॉमन वाली है यार्ट इस पाई सिग्मा पाई, यानि आल्टरणे डबल और सिंगल बार्ड होते हैं, तो ये कोंजूगेटर सिस्टम में होगा, सबसे पहले बात ये वड़ा मैंट तब बनेंगा जब सिस्टम कॉंजुगेटर्ड होगा और इसकी इंटेंस्टी 10,000 से ज्यादा होगा यानि मोलर एब्सॉप्टिविटी जो हमारे पास स्पेक्ट्रा आता है उसमें ये जो हाइट आती है ये वाली ये पीक की जो हाइट है इसको कहते हैं इंटेंस्टी या मोलर एब्सॉप्टिविटी इमेक्स इसकी वैल्यू 10,000 से ज्यादा आएगी और अगर ये वैल्यू 10,000 से ज्यादा आए तो हम कहते हैं ये अलाउड ट्रांजिशन है याद रखिएगा चूंके के बांड कांजुगेटर्ड सिस्टम में है पाई से पाई स्टार ट्रांजिशन होगी जैसा के हमारे पास ये वाला यूवी विजिबल स्पेक्ट्रा है 1-3 ब्यूटा डाएइन का अब जो 1-3 ब्यूटा डाएइन सिस्टम है ये कांजुगेटर्ड सिस्टम है इसमें दो पाई बांड है 1 और 3 पोजिशन पे इसका मत तो यहां पर ये जो हमारे पास सिस्टम है मंतरी ब्यूटा डाइन इसमें ये जो हमारे पास लेमडा मैक्स आती है ये वाली जो वैलियू आती है लेमडा मैक्स की 217 नैनो मीटर आती है और फिर इसकी जो मॉलर एबसॉप्टिविटी है ये जो आपको हाइट नजर आ रही है intensity नजर आ रही है ये 21,000 है तो ये वाड़ा जो बैंड है ये जो conjugated system में आएगा इसको कहती है के बैंड के बैंड जो है ये allowed transition की वज़ा से होता है और इसकी intensity 10,000 से ज्यादा होती है फिर हमारे पास दूसरा बैंड है आर बैंड आर जर्मन वर्ड रैडिकल आर्टिक से है अब जो आर बैंड है ये एन टू पाई स्टार transition की वज़ा से होते हैं अब यहाँ पर एन भी है और पाई स्टार भी है एन से मुराद है यहाँ पर lone pair होगा non bonding electron pair होगा और फिर पाई स्टार से मुराद है यहाँ पर हमारे पास पाई बांड भी होगा यहाँ दो चीजें होनी जरूरी है नमबर वन पाई बांड भी होना जरूरी है और नमबर टू पर lone pair भी होना जरूरी है फिर जाकर एन टू पाई स्टार ट्रांजिशन होगी और फिर हमारे पास आर बैंड अपियर होगा जैसा कि आप एल्डी हाइड की टोन्स को देखें सी डबल बांड ओ ग्रूप है तो यहाँ पर उक्सीजन पर lone pair भी है और फिर कार्बन उक्सीजन के दिरम्यान पाई बांड भी है तो इसका मतलब है यहाँ पर हमारे पास आर बैंड अपियर हो सकता है एल्डी हाइड की टोन है कर्बाक्सले केसर्ट बगार आप कहा रहा है अब यह जो एंड टू पाई स्टार ट्रांजिशन हैं इनके लिए सिंगल क्रोमोफोर जैसा के एल्डी हाइड की टोन में यह सिंगल क्रोमोफोर ग्रूप होता है सी डबल बांड हो यह किसी जगा पे NO2 आ गया तो lone pair भी आ जाएगा oxygen पे और फिर pi band भी आ जाएगा NO2 में और फिर lone pair होना चाहिए यानि क्रोमोफोरे ग्रूप जैसे कार्बोनिल है नाइट्रो है और सासाथ lone pair भी मजूद होना चाहिए इसकी intensity बड़ी काम होती है 100 से भी काम है इसका मतलब है यह forbidden transition होगी यानि एन टू पाई स्टार transition forbidden transition है यह allowed और forbidden transition मैं description में यह lecture दूँगा यह भी समझना बहुत जरूरी है या वह वाला lecture मेरा जो पहले record हो चुका है वो सुन सकते हैं तो आपको clear हो जाएगा कब allowed transition होती है और कब forbidden transition होती है उसकी logic क्या है जैसे कि यह हमारे पास एक spectrum है AC tone का अब AC tone में C double band O group होता है अगर C double band O group है तो loan bear भी आगया पाई band भी आगया N to pi star transition भी होगी R band भी आजाएगा यह वाला band R band इसकी जो lambda max है वो 270 nanometer है लेकिन इसकी molar absorptivity चेक करें तकरें 15 है यानि बहुत कम है molar absorptivity just 15 it means यह forbidden transition है तो यह हमारे पास आजाएगा जो R band है जहाँ पर loan pair होगा और N to pi transitions होगी तीसरा है B band B band B far benzenoid यानि यह बेंजीन सिस्टम के लिए है और यह एक दफा फिर pi to pi star transitions होगी यहाँ पाद यह aromatic system के लिए है और जैसा के benzen में 230 से 270 nanometer तक आता है अब benzen पर अगर chromophore लग जाए तो B band को के से भी longer wavelength पे shift कर देता है जैसे हमारे पास benzen है benzen ring के लिए जो हमारे पास band आएगा that is benzenoid band अब जो benzenoid band है B band है यह और ज्यादा longer wavelength पे shift हो जाता है B band longer wavelength पे चले जाता है के से भी अगर इसके उपर कोई chromophore लग जाए जैसे NO2 group लगा दें जैसे कार्बोनेल ग्रूब एलडी हाइड का लगा दें किटोन का लगा दें जैसे यह एसीटाइल बैंजीन एसीटोफिनोन है यानि कोई chromophore लग जाएगा तो B band longer wavelength पे चले जाएगा अब यहाँ पर अगर हम spectrum देख लें यह वाड़ा यह एसीटोफिनोन का है अब इसीटोफिनोन में यह वाड़ा जो band है यह के band है के फार conjugate यह हमने पहले देख लिया और के band जो है यह allowed transition शो करता है इसके intensity अच्छी खासे होती है अब अगर इसकी हम lambda max check कर लें तो यह 240 nanometer है यह वाली this is 240 nanometer this one 240 और इसकी intensity देखें कितनी ज़्यादा है यहां से यह स्टार्ट हो गई यहां तक इसकी intensity है 13,000 यह यह 10,000 से ज़्यादा है अगर यह 10,000 से ज़्यादा है तो इसका मतलब है यह हमारे पास allowed transition है फिर यहां पर एक छोटा सा band और भी है 278 nanometer के करीब अब देखें यह longer wavelength पे चले गए इसका मतलब है यह B band B band longer wavelength पे चले जाता है और जो B band है उसकी intensity चेक करें just 11,10 है इसका मतलब है यह allowed नहीं है यह forbidden transition की वज़ा से होता है तो K जो है यह वाड़ा conjugated conjugation की वज़ा से है और इसकी intensity ज्यादा होती है K band की और यह allowed transition की वज़ा से होता है जबकि यह जो B band है 278 पे जो आया है हमारे पास यह जो B band है इसकी intensity काम होती है और यह forbidden transition की वज़ा से होता है अब इसके बाद हमारे पास एक final type है that is E band E band है ethylenic, ethylene जैसे हम ethylene ethyene का दूसरा नाम है यह भी πाई to πाई star transition की वज़ा से होगा और benzenoid system में तीन ethylenic bond होने चाहिए जैसे benzene में होते हैं तीन bond तो उसमें ethylenic means दो-दो carbon होंगे यहां पर जैसे एक ethylenic यह हो गया, दो carbon एक यह हो गया और एक यह हो गया, ethylenic और यह सारे के सारे क्या होने चाहिए, benzenoid का मतलब है, conjugation में भी होने चाहिए जैसे benzene में conjugation में है, closed system, aromatic तभी होगा जब यह closed system होगा तो system closed भी होना चाहिए, एक बात, benzenoid, यहनि तीन पाई bond उसमें होने चाहिए तो फिर जाके E bands appear होते हैं, अब E bands जो हैं, यह फरदर दो तरह के होते हैं E1 और E2 जैसा के benzene में E1-184 पे और E2-202 पे appear होता है, इनको primary bands भी कहते हैं यह हम detail से पढ़ेंगे next lecture में कि aromatic compound में absorption band किस तरह कियाते हैं और different substituents उनको कैसे effect करते हैं, देखें, यह हमारे पास spectra है benzene का benzene में देखें, तीन पाई बांड मजूद हैं, एथिलेनिक बांड तीन मजूद हैं इसका मतलब है, इसमें E bands आएंगे और E band यह E1 और E2 अब यह जो E1 है, यह वाड़ा यह आता है 184 पे, यहां पर 184 पे आता है, जबके यह आता है 202 के करीब आता है यह जो हमारे पास है, दूसरे वाड़ा band E2 E1 की intensity चेक करें ज्यादा है E1 जो है, this is more intense than E2 कितनी होती E1 की? E1 जो है 47,000 पे आता है पाई टू पाई स्टार ट्रांजिशन है 47,000 इसकी molar absorptivity यह नहीं इंटेंस्टी है means यह allowed transition है E2 में 7,400 है, 10,000 से कम है लेकर फिर भी अच्छी intensity है as compared to this one, यह जो हमारे पास band है this one is E1 this band is E2 अब यह जो हमारे पास आया है इसको कहते हैं secondary band यह fine structure होती है fine structure और यह secondary band है next lecture में हम इसकी reason भी पढ़ेंगे कि इसमें इतनी fine structure आती क्यों है? इतनी fine structure आने की वज़ा क्या है? लेकिन इसकी intensity E1 और E2 दोनों से कम होती है और सिर्फ 230 है यह पियर हुआ 255 पे B band है यह E1 है फास्ट वाड़ा सबसे ज़्यादा intense और E2 उससे कम intense होता है जबके जो B band है B band इन दोनों से कम intense है और इसकी fine structure आती है और इसकी wavelength 255 है और फिर इसकी जो mother absorptivity है वो 230 है तो यह हैं dear friends तीन तरह के हमारे पास और इचार तरह के हमारे पास bands एक है हमारे पास K band conjugate system में फिर R band है जहां लोन पेर आजए अच्छा R band के लागा बाकी सारे band चाहे वो K band है चाहे वो B band है चाहे वो E bands हैं वो सारे pi to pi star transitions की वज़ा से होते हैं सिर्फ इसमें एक है R वाड़ा R band जो N to pi star transitions की वज़ा से होता है तो यह है dear students different तरह के bands UV visible spectrum में जो appear होते हैं next lecture में हम aromatic system में different bands और उनकी फिर reasons पढ़ेंगे कि इन bands की बीचे logic क्या है thank you very much